Very good evening friends, welcome you all on the channel Share Bazaar dot com. Basically guys आज मैं बात करने वाला हूँ future group शेयर के बारे में। दोस्तों यहाँ पर future group को लेकर काफ़ी बड़े इंपॉर्टेंट अपडेट्स आए हैं जो कि मैं आज आपको शेयर्स के बारे में बताऊंगा। साथ ही मैं आपको बता दूंगा ये वीडियो उन लोगों के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है जिन लोगों ने future group में इन्वेस्ट कर रखा है। साथ ही मैं आपको बता दूं यहाँ पर future group के ऊपर जो है गाइस फॉरेंसिक ऑडिट भी बैठने वाला है। वहीं पे फ्यूचर लाइफस्टाइल को लेकर जो है गाइस काफ़ी बड़ी अपडेट आई है। साथ ही मैं आपको बता देता हूं गाइस एक बड़े लेंडर्स ने भी जो है एनसीएलटी की तरफ रुख मोड़ कर लिया है, तो उसके बारे में भी ब-, बताऊंगा, जिसके लिए future group में काफ़ी ज़्यादा आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से आप देख ही रहे हैं गाइस कि future group के स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा तेजी दिख रही है। इसके पीछे का मुख्य कारण भी गाइस मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले गाइस मैं आपको बता दूं यहाँ पर जो future group है उनके जो ट्विंस यानी कि फ्यूचर कंज्यूमर और फ्यूचर रिटेल्स, वो जो है गाइस आज के सेशन में जो अपर सर्किट में देखने को मिल रहा है। जैसे कि मैं आपको बता दूं गाइस फ्यूचर कंज्यूमर की अगर मैं बात करूं जो एक टाइम पे जो है 2.01 पे था, जो कि काफी ज्यादा अपना 52 वीक का लो लगा चुका था, जिसमें आज आपने देखा है कि इसका जो ट्रेडिंग सेशन क्लोज हुआ है वो 2.26 पे हुआ है। वहीं पे मैं फ्यूचर रिटेल की बात करूंगा, यहाँ पे इनका जो 7 जून को था वो इनका 6.33 का था, लेकिन आज की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पे 8.07 का देख रहे हैं। तो गाइस इसके पीछे का मुख्य कारण है क्योंकि गाइस यहाँ पर रिलायंस ने जो है एक इंफॉर्मेशन पास करी है जिसमें दिखाया जा रहा है कि future group को जो है वो कुछ स्टोर्स को जो है वापस कर रहा है, जिसकी वजह से future group के स्टॉक्स में आप देख रहे हो कि पिछले कुछ दिनों से जो है कंटिन्यूसली आपको ग्रोइंग दिख रही है। तो गाइस इसके पीछे का मुख्य कारण यही है, इसी वजह से आपको जो है सर्किट में दिख रहे हैं ये शेयर। लेकिन गाइस आपको ये नहीं भूलना चाहिए कि गाइस ये सिर्फ न्यूज़ है और सिर्फ बोला गया है। जब तक गाइस इस पे जो है टोटल तरीके से वर्क नहीं स्टार्ट हो जाए ऑफिशियली, तब तक आपको गाइस थोड़ा वेट करना होगा। साथ ही मैं आपको बता दूं अगर आप उन लोगों में से हो जिनको स्टॉक रिलेटेड काफी ज्यादा क्वेरी रहती है गाइस, तो मैं आपको बता दूं आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपका कोई भी किसी भी तरीके की कोई दिक्कत है गाइस तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हो Share Bazaar Dot Com. और अगर आप यूट्यूब चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो तो गाइस आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरीके से रेगुलर अपडेट मिलता रहे और गाइस आपको मैं जो इसी तरीके से इन्फॉर्मेशन देता रहूं। साथ ही मैं आपको बता दूंगा जी यहाँ पे अमेजन ने जो है आरबीआई को अंडरटेक लिया है फॉरेंसिक ऑडिट के लिए, क्योंकि गाइस ऐसा इन्होंने इसलिए बोला है क्योंकि गाइस जो 945 स्टोर ट्रांसफर किए गए हैं फ्यूचर रिटेल के रिलायंस को, जिसमें इनका मानना है कि ये जो इनको इन्होंने एक लीगली तरीके से नहीं किया है। तो गाइस मैं आपको बता दूं फ्यूचर रिटेल के जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स हैं उन्होंने अमेजन की जो जितने भी इनके जो स्कैम बताए जा रहे हैं कि इन्होंने ये गलती करी है वो गलती, इनको जो है दरकिनार कर दिया और बोला है कि ये बस जो है एक बदनाम करने की स्कीम है, तो उनको जो है खारिज कर दिया है।
साथ ही मैं आपको बता दूँ गाइस यहाँ पे लेंडर्स ने भी जो है गाइस फ्यूचर रिटेल के लिए जो है काफ़ी ज़्यादा कंप्लेंट्स करी हैं, जिसमें कि मैं आपको बता दूँ गाइस ये जो है एक जो है फ्रॉड के बारे में किया गया, लेकिन गाइस ऐसा कुछ है नहीं। साथ ही मैं आपको यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा गाइस बेनिफिट हुआ है इस डील से वो जो है गाइस रिलायंस ग्रुप को हुआ है, क्योंकि उन्होंने जो 50% से ज़्यादा जो है स्टोर को टेक ओवर कर लिया और अड़तालीस सौ करोड़ का उनको प्रॉफिट है। वहीं पे लीगली स्टेप जो बिलोंग करता है वो गाइस बैंक को करता है। अगर ऐसा होता है तो मे भी हो सकता है कि रिलायंस को भी जो ये स्टोर को जो है वापस करना पड़ जाए। वहीं पे मैं आपको बता दूँ टॉप ट्रेडर्स के तो गाइस सीसीआई की जो है रेट पड़ी है अमेजन के सेलर्स पे, जो कि गाइस उनका एक बहुत बड़ा ग्रुप है, उस पर जो है सीसीआई की रेट डाली गई है, जिसमें कि जो वो जाँच करने वाले हैं तो वो जो है सीसीआई के थ्रू से कंप्लेंट को जो रजिस्टर किया गया है, तो अब इस पे जो है वर्क होने वाला है। अगर इसमें जो है अमेजन फंसता है तो उनके लिए जो है एक तगड़ा झटका हो सकता है। वहीं पे गाइस अगर इनके क्वार्टरली रिजल्ट की अगर मैं बात करूं तो गाइस यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 3.55 का है और नेट सेल जो है 18.87% का रहा है। वहीं पे गाइस फ्यूचर रिटेल का जो है काफ़ी ज़्यादा प्रेशर में लग रहा है, क्योंकि गाइस अदर कंपनी जो है काफ़ी अच्छा कर सकती है। अगर यहाँ पे जो है केस एनसीएलटी में जाता है तो गाइस ये जो है एक लॉन्ग जर्नी देखने को मिल सकती है। और फ्यूचर लाइफ स्टाइल की गाइस अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो है अभी कोई डिफॉल्ट डेट टिल डेट नहीं करा गया है। तो साथ ही गाइस मैं आपको बता दूं आज की वीडियो में बस future group के बारे में बस इतना ही डिस्कस करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरीके से कंटिन्यूसली रेगुलरली अपडेट मिलता रहे। Thank you so much guys.